राज्यसभा सांसद कृष्णलाल पवार से खास बातचीत। आदमपुर उपचुनाव की सह प्रभारी बनाने पर बीजेपी हाईकमान का आभार उन्होंने जताया। साथ ही आदमपुर में हमारी जीत होगी, ये दावा भी कृष्णलाल पवार की ओर से किया गया। तो ये बड़ी खबर आपको बता दें कि आदमपुर उपचुनाव के लिए सह प्रभारी बनाए गए हैं राज्यसभा सांसद कृष्णलाल पवार। Khabrain Abhi Tak से उन्होंने खास बातचीत की, इस दौरान क्या कहा है उन्होंने सुनवाते हैं।
आदमपुर उपचुनाव को लेकर बिगुल बज चुका है। हमारे साथ आदमपुर उपचुनाव को लेकर सहप्रभारी बनाए गए कृष्णलाल पवार मौजूद हैं। सर, बड़ी जिम्मेदारी बीजेपी हाईकमान ने आपको दी है, किस तरीके से देखते हैं सर आदमपुर चुनाव को?
आदमपुर चुनाव भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आएगा और भारतीय जनता पार्टी संगठनात्मक पार्टी है। पूरे देश में अठारह करोड़ हमारे कार्यकर्ता हैं। हमारा पूरे हरियाणा प्रदेश में बूथ स्तर पर भी हमारी कमेटी का गठन है। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता उत्साहित हैं कि हम जो आदमपुर उपचुनाव को जीतेंगे। इसके लिए कल हमारी प्रदेश कार्यकारिणी की मीटिंग हुई, उसमें विपुल देव हमारे प्रदेश के प्रभारी, माननीय मुख्यमंत्री और ओम प्रकाश धनखड़ जी, रविंद्र राजू संगठन मंत्री और पूरे प्रदेश के मंत्री और जो पदाधिकारियों की मीटिंग हुई, उसमें आदमपुर चुनाव पर चर्चा हुई और जो पंचायत के चुनाव हैं, जिला परिषद, ब्लॉक समिति, पंच, सरपंच, सब के बारे में चर्चा हुई।
कांग्रेस को आप कहाँ देख रहे हैं सर आदमपुर चुनाव में? भूपेंद्र सिंह हुड्डा लगातार हर एक मंच पर जाकर ये बोल रहे हैं कि कांग्रेस का गढ़ है और कांग्रेस का इस बार जीत सुनिश्चित है। आदमपुर की जनता मन बना चुकी है कि इस बार कांग्रेस को वहाँ वहाँ से उनकी झोली में जीत डालती हुई नजर आएगी।
छः तारीख को पता लग जाएगा कांग्रेस कहाँ खड़ी है, क्योंकि आदमपुर जो विधानसभा है, चौवन साल से भजनलाल परिवार के ही सदस्य वहाँ से लगातार जीतते आए हैं। निश्चित तौर पर भजनलाल जी ने उस इलाके में काम किया तो बार बार कौन जिताता है, तो इसलिए आज भी उनके प्रति लोगों की आस्था है, तो निश्चित तौर पर उनको सफलता मिलती रही है। आज कुलदीप बिश्नोई भारतीय जनता पार्टी में आए हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी उस परिवार को या कन्या किसी व्यक्ति को जिसको भी उम्मीदवार बनाएगी, अब वो एक पार्टी का उम्मीदवार बनकर चुनाव लड़ेगा तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी वहाँ से चुनाव जीतेगी।
एक तीसरी पार्टी की बात करें, आम आदमी पार्टी ने अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया आदमपुर उपचुनाव को लेकर, कहाँ देखते हैं सर आम आदमी पार्टी को आप?
इसमें आप जो व्यक्ति श्राद्धों में भी लिस्ट जारी कर दे तो उस पार्टी की मैं क्या चर्चा करूं। श्राद्धों में लिस्ट जारी की है हिमाचल की भी, तो मेरे ख्याल से कोई जनाधार हरियाणा प्रदेश में नहीं है।
बीजेपी की किससे टक्कर मानते हैं सर आदमपुर की हम बात करें?
हम किसी से कोई टक्कर नहीं मानते। दूसरे तीसरे स्थान पर दूसरी पार्टी अपना जो चुनाव लड़ेगी वो चुनाव लड़ेगी। भारतीय जनता पार्टी का किसी साथ कोई मुकाबला नहीं, नंबर एक पर है।
और आखिरी सवाल सर, पंचायत चुनाव की भी घोषणा हो चुकी है, किस तरीके से देखते हैं? पूरे प्रदेश में आचार संहिता लग गई है, पंचायत चुनाव का भी बिगुल बज चुका है सर।
इसमें पंचायत के चुनाव घोषित हो चुके हैं। जिस प्रकार से तीस तारीख को हमारे जिला परिषद और ब्लॉक समिति के होंगे, दो तारीख को सरपंच पंच के होंगे, तो इसमें पार्टी ने मीटिंग में ये फैसला लिया है कि जो पंचायत समिति है, सरपंच है, पंच है, भाईचारे का इलेक्शन है, तो जिला परिषद भी हमारे जिला की जो कमेटियां हैं, हमारा संगठन है, उसके ऊपर छोड़ा है कि वे जिसको भी सिंबल पर लड़ाना चाहते हैं अपनी सूची भेज दें और जिसको इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ना है तो इंडिपेंडेंट। लेकिन भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में पूरी सक्रिय तौर पर रहेगी और अच्छे कार्यकर्ताओं को सरपंच, पंच, ब्लॉक समिति, जिला परिषद उनको चुनाव में आगे जिताकर लाएंगे, जिससे प्रदेश में अच्छे लोग चुनकर आए और विकास हो।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये थे कृष्णलाल पवार जो कि आदमपुर उपचुनाव के लिए सहप्रभारी बनाए गए हैं। काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी कृष्णलाल पवार को दी गई है और वो सुनिश्चित कर रहे हैं कि बीजेपी ही आदमपुर से चुनाव जीतेगी। कैमरामैन जस्सी के साथ राजा पटेल, दिल्ली, Khabrain Abhi Tak.